अक्षय तृतीया के दिन तिजोरी में रखें पांच चीजें, कभी खाली नहीं होगी जेब। अक्षय तृतीया 10 मई 2024 को है। इस दिन तिजोरी में कुछ खास चीजें रखने से पैसों की किल्लत दूर होती है, धन चुंबक की तरह खींचा चला आता है। आइए जानते हैं अक्षय तृतीया पर तिजोरी में क्या रखें। हिंदू त्योहारों में आखा तीज यानी अक्षय तृतीया जैसे बहुत कम दिन होते हैं जिन्हें इतना शुभ माना जाता है। इस दिन लक्ष्मी जी का आशीर्वाद और धन प्राप्ति के लिए सोना, संपत्ति आदि खरीदना समृद्धिदायक होता है। चांदी का सिक्का। अक्षय तृतीया पर चांदी का सिक्का खरीद कर लाएं और इसे लक्ष्मी जी को अर्पित करें। इसके बाद चांदी का सिक्का लाल कपड़े में बांधकर तिजोरी या धन स्थान पर रख दें। मान्यता है इससे साल भर धन का अभाव नहीं रहता, तिजोरी हमेशा भरी रहती है। शंख पुष्पी की जड़। शंख पुष्पी का पौधा जहां होता है वहां बरकत हमेशा रहती है। अक्षय तृतीया के दिन आप शंख पुष्पी की जड़ को गंगा जल से धो लें, फिर इसमें केसर का तिलक लगाकर चांदी की डिब्बी में रख दें। ये डिब्बी धन के स्थान पर रखना है। कहते हैं ये उपाय गरीब को भी मालामाल बना देता है। श्रीफल। श्रीफल को मां लक्ष्मी और भगवान कुबेर का प्रतीक माना जाता है। मान्यता है कि तिजोरी दुकान के गल्ले में श्रीफल रखने से पैसों की कभी कमी नहीं होती। अक्षय तृतीया के दिन श्रीफल को लाल कपड़े में बांधकर तिजोरी में रखें। हल्की की गांठ के साथ कौड़ी हल्दी को भगवान विष्णु और ग्रह बृहस्पति का प्रतीक माना गया है। वहीं कौड़ी मां लक्ष्मी का प्रतीक होती है। ऐसे में धन प्राप्ति के लिए अक्षय तृतीया पर एक हल्दी की गांठ पीली कौड़ी के साथ पीले कपड़े में बांधकर तिजोरी में रखें, कंगाली दूर होगी। कुबेर यंत्र। अक्षय तृतीया पर सुख समृद्धि और सौभाग्य की कामना को पूरा करने के लिए कुबेर यंत्र विधि विधान से स्थापित करें। पूजा के बाद इसे तिजोरी में रख दें। समय समय पर इसकी उपासना करते रहें, जैसे पूर्णिमा, धनतेरस, दिवाली पर कहते हैं इसके प्रभाव से धन की किल्लत नहीं होती है।